लास्ट सीरीज जैसे कि हम बात किए थे कि लास्ट सीरीज में हमने बातें की थी निफ्टी के बारे में कि रिलायंस या hdfc या आईसीआईसीआई बैंक कौन सा वो स्टॉक्स है जो कि रिलायंस में मूवमेंट लेकर आता है, एक वन साइडेड मूवमेंट हमको देखने को मिलता है। ऐसे ही आज हम वेटेज की बात करने वाले हैं bank-nifty के बारे में कि क्या bank-nifty के अंदर वो कौन से स्टॉक्स हैं, किन स्टॉक्स का कितना वेटेज है और किसके किन स्टॉक के कारण bank-nifty में इतना बड़ा मूव आता है। bank-nifty अभी bank-nifty का प्राइस है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज का और वहीं पर अगर हम देखें तो काफी अच्छे प्रीमियम्स हमको वहाँ पर देखने को मिलते हैं और आप लोगों की काफी डिमांड भी आती है कि सर bank-nifty के बारे में बताइए। तो आज वही टॉपिक को कंटिन्यू करते हुए हम आगे लेकर आए हैं आपके लिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Satish Kumar और आज मैं आपको बताने वाला हूं कि bank-nifty में किस स्टॉक का कितना वेटेज है। अगर मैं बात करूं कि bank-nifty की तो कौन क्या hdfc bank-nifty को चलाता है, आईसीआईसीआई चलाता है या कोटक बैंक या एक्सिस बैंक, इन चारों स्टॉक्स में से ऐसा मेजर स्टॉक कौन सा है। या ये बात करें कि अगर hdfc एक रुपया मूव करता है तो उसके कारण bank-nifty में कितने पॉइंट्स का मूवमेंट आ जाता है, तो वो बातें हम करने वाले इस वीडियो के अंदर। अगर इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। लास्ट वीडियो पर आपके बहुत सारे कमेंट्स आए, बहुत अच्छा लगा आप लोगों के कमेंट्स। साथ ही साथ जो हमारा टास्क था वन, वन थाउजेंड लाइक्स के, वो हमारा टास्क कंप्लीट हो गया। इसके बाद ही ये वीडियो मैं लेकर आ रहा हूं। इस वीडियो में कम से कम मुझे चाहिए क्या, कम से कम मुझे चाहिए कि यहां पर भी मुझे अराउंड वन थाउजेंड लाइक्स चाहिए इस वीडियो में, तब जाकर मैं नेक्स्ट वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आने वाला हूं। तो वीडियो के एंड तक जरूर बने रहिएगा और बताइएगा कि वीडियो आपको कैसे लगे और अपने वैल्यूबल कमेंट्स लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा, ठीक है। चलिए तो बात की शुरुआत करते हैं और शुरुआत के साथ साथ हम समझने की कोशिश करते हैं, साथ ही साथ मैं अपना स्क्रीन भी शेयर आप लोगों के साथ करता हूं और दिखाने की कोशिश करता हूं। चलिए ये कर दिया है मैंने स्क्रीन शेयर मेरा। गूगल पर सर्च करते हैं निफ्टी इंडाइसेस। जब यहां पर आप आएंगे तो यहां पर इंडाइसेस में अगर हम आते हैं तो सेक्टोरियल इंडाइसेस में आपको किस पर बात करेंगे, आज हम bank-nifty के बारे में बात करने वाले हैं। bank-nifty के अंदर टोटल ट्वेल्व बैंक आते हैं और उन्हीं के बेसिस पर ही हमको bank-nifty के अंदर मूवमेंट्स देखने को मिलते हैं। चलिए तो bank-nifty में चलते हैं और bank-nifty में समझने की कोशिश करते हैं कि कौन-कौन से स्टॉक्स का कितना कितना वेटेज हमको यहां पर देखने को मिलता है। तो पहला स्टॉक्स हमारे पास कौन सा, hdfc बैंक, जो कि 27.58% मतलब ऑलमोस्ट 28% वेटेज लेकर बैठा हुआ है। मतलब कि अगर, अ, bank-nifty अगर 1% मूव करेगा तो उसके कारण उस, अ, अगर मान के चलिए bank-nifty एक परसेंट, bank-nifty में 1% का मूवमेंट अगर आता है, 1% मतलब 500 पॉइंट अगर वो चलेगा तो उसमें 28%, अ, वेटेज किसका है, वो hdfc का है, ठीक है। बट ये मत ध्यान लगा लीजिएगा कि hdfc पॉजिटिव है तो bank-nifty पॉजिटिव रहेगा या hdfc नेगेटिव है तो bank-nifty भी नेगेटिव रहेगा, ऐसा कुछ भी रहने वाला नहीं है। या कई बार आप सोच ले कि यार आईसीआईसीआई बैंक 2% प्लस में है तो bank-nifty भी उड़ जाएगा, ऐसा नहीं है। सभी स्टॉक्स का अपना एक वेटेज है और उस बेसिस पर वो परफॉर्म करता है, ठीक है।
तो वहीं पर आईसीआईसीआई बैंक की अगर हम बात करें तो आईसीआईसीआई बैंक कितना दिखाई दे रहा है, 24% हमको वेटेज के साथ दिखाई दे रहा है। साथ ही साथ एसबीआई बैंक 10% और कोटक बैंक हमको 10% और एक्सिस बैंक 10%। ये, ये, अ, पाँचों स्टॉक्स को अगर हम ट्रैक कर ले तो ये मान के चलिए कि हाँ हम बैंक-निफ्टी को इजीली, अ, ट्रैक कर सकते हैं इन स्टॉक के बेसिस पर भी। जैसे अगर सपोज क्या होता है, मान के चलिए एचडीएफसी बैंक अपने बॉटम पर है, इस मंथ के बॉटम पर चल रहा है, और साथ ही साथ हमको आईसीआईसीआई भी अपने बॉटम पर मिल चुका है। ये दो स्टॉक्स ऐसे हैं जो कि अपने बॉटम पर और बॉटम से रिवर्स होने वाले हैं। तो ऐसे केस में अब इनका वेटेज चेक करिए, 53-54% इन दोनों का वेटेज हो रहा है, और ये दोनों अगर बॉटम से रिवर्स हुए तो कहीं ना कहीं बैंक-निफ्टी भी उस अकॉर्डिंग उसके पीछे पीछे चल देगा। तो बैंक-निफ्टी भी अपने बॉटम से रिवर्स होने की कोशिश वहाँ पर करेगा। तो वो बात की बात है, समझेंगे, ठीक है। तो ये कितने स्टॉक्स है हमारे पास यहाँ पर, टोटल 12 स्टॉक्स है। तो एसबीआई का, अ, वेटेज जो है 10% है, Axis bank 9%, Kotak bank 10%, Federal bank 2%, Indus bank 5%, bank of Baroda 2%, IDFC 1%, 2% almost, PNB भी 2% और AU bank 2%, Bandhan bank है जो कि 1% है। तो इसके जो स्टॉक्स हैं उसका मैंने पूरा लिस्ट बनाया हुआ है कि वो किस तरीके से सपोर्ट करता है बैंक-निफ्टी को, या वो वेटेज किस तरीके से कैलकुलेट होता है। तो उसके लिए चलिए मैं दिखाता हूं, पूरी कैलकुलेशन मैंने कर रखी है आप लोगों के लिए। इसके पहले लास्ट वीडियो अगर आपने नहीं देखा है निफ्टी वाला तो जाकर देखिएगा, और वो वीडियो देखने के लिए आपको हमारे इस YouTube channel Satish Kumar आप सर्च करेंगे तो इस पर आपको वीडियो मिल जाएगा। नहीं देखा है तो जाकर पहले उस वीडियो को देखिए तो ताकि और भी क्लियरिटी आपको वहाँ पर आएगी। वो वीडियो और मैंने डिटेल में वहाँ पर बनाया हुआ है, ठीक है। चलिए तो वेटेज की बात कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पर देखिए इंडेक्स नेम में हमने क्या लिया, बैंक-निफ्टी लिया हुआ है। अभी बैंक-निफ्टी का प्राइस कितना चल रहा है, बैंक-निफ्टी की प्राइस की अगर मैं बात करूँ तो 49,727 का प्राइस, ये लास्ट प्राइस मैंने लिया हुआ है। एक काम करते हैं, इसको हम राउंड फिगर 50,000 कर देते हैं तो आपको समझने में इजी रहेगा। इसका 1% मूवमेंट मतलब कि फाइव हंड्रेड रुपीज, पांच सौ रुपए का। अब वही समझिए एचडीएफसी का वेटेज कितना निकाला हमने, 28% हमने वेटेज निकाला। आईसीआईसीआई के वेटेज की अगर मैं बात करूँ तो 23 का परसेंट का वेटेज हमने यहाँ पर निकाला हुआ है। तो अब समझिए इन वेटेज के बारे में। चलिए तो देखते हैं यहाँ पर स्टॉक्स में देखते हैं हम एचडीएफसी की बात करते हैं। तो एचडीएफसी का देखिए यहाँ पर वेटेज कितना दिखाई दे रहा है। एचडीएफसी का वेटेज अगर हम देखें तो 27% वेटेज हमको किसमें दिखाई दे रहा है, एचडीएफसी में। और अभी एचडीएफसी का प्राइस कितना चल रहा है, 1607 रुपीज का प्राइस चल रहा है, ठीक है। वहीं पर आईसीआईसीआई 24 और इसका प्राइस देखिए 1100, कोटक बैंक 10% और इसका 1700, एसबीआई का देख लीजिए 10% और इसका प्राइस है 800 का। तो ऐसे यहाँ पर मैंने क्या लिया, ये वाली जो लिस्ट दिखाई दे रही है पूरी वेटेज की लिस्ट है, और मैंने यहाँ पर टोटल कितने 10 स्टॉक्स लिए, total top 10 stocks, total 12 है, क्योंकि उनको भी हम ऐड करेंगे तो बंधन बैंक है यहाँ पर और hdfc दोनों को मिलाकर हम देखेंगे तो वो हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। यहाँ पर मैंने ओनली टेन स्टॉक्स लिए हैं। टेन भी क्या आप यहाँ पर फाइव स्टॉक्स ऊपर के जो ये दिखाई दे रहे हैं कलर में, ये अगर आप इनको भी ट्रैक कर लिए तो हम बैंक-निफ्टी को इजीली अच्छे से ट्रैक कर पाएंगे, ठीक है। साथ ही अब ये इन स्टॉक्स का प्राइस देखिए कि अभी आज का जो प्राइस इनका क्या चल रहा है। आज का मतलब कि ये वीडियो मैं कब शूट कर रहा हूं, ये वीडियो मैं शूट कर रहा हूं फिफ्टीन अगस्त टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर को। तो जब भी इस वीडियो को देखें तो प्राइस उस अकॉर्डिंग आप देखिएगा, कहीं ऐसा ना हो कि आपको फिर लगे कि प्राइस कुछ और दिखाई दे रहा है। चलिए एक परसेंट क्या निकाला मैंने कि अगर ये सोलह सौ का प्राइस hdfc का तो इसका एक परसेंट कितना होगा, सोलह रुपए, आईसीआईसीआई का ग्यारह रुपए, कोटक का सत्रह रुपए, एसबीआई का आठ रुपए और एक्सिस बैंक का अगर एक परसेंट निकालेंगे तो ग्यारह, ग्यारह रुपए हमको दिखाई दे रहा है। अब देखिए डिवाइड कर दीजिए, मान के चलिए कि बैंक-निफ्टी में 500 पॉइंट का मूव आया और ये स्टॉक्स भी सारे क्या एक एक परसेंट पॉजिटिव रहे थे, सारे बस एक एक परसेंट पॉजिटिव चले थे। तो देखिए डिवाइड कर दीजिए कि ये सोलह रुपए hdfc चला था तो उसके कारण वो कितना बैंक-निफ्टी में कितना मूवमेंट लेकर आया, 137 का। आईसीआईसीआई में ग्यारह रुपए का मूवमेंट तो बैंक-निफ्टी में कितना, ट्वेल्व रुपीज का मूवमेंट। कोटक बैंक में सत्रह रुपए तो बैंक-निफ्टी कितना चलेगा, फिफ्टी वन पॉइंट चलेगा। एसबीआई एट पॉइंट तो bank Nifty fifty two point. Axis bank eleven percent तो bank Nifty forty six point. Indus bank thirteen point तो ट्वेंटी सेवन पॉइंट। तो ये तो हो गया पॉइंट। अब जरूरी तो नहीं कि हर स्टॉक एक परसेंट ही चलेगा, तो हम चलिए मान के चलिए एक परसेंट चला तो हम समझ जाएंगे कि bank Nifty one thirty seven, HDFC एक परसेंट चला तो आईसीआईसीआई चला तो वन ट्वेंटी पॉइंट, तो वो तो हम पता नहीं कर सकते हैं। इसके लिए हमने एक एक रुपए का भी हमने कैलकुलेशन मैंने यहाँ पर करके आपको दिया हुआ है। एक रुपए का कैलकुलेशन कैसा कि अगर hdfc में एक परसेंट, एक रुपए का मूवमेंट आया, एक रुपए का मूवमेंट, तो उसके कारण बैंक-निफ्टी में कितना मूवमेंट आएगा, एट रुपीज सिक्स पैसा, ठीक है। आईसीआईसीआई में एक रुपए का मूवमेंट आया तो बैंक-निफ्टी में कितना मूवमेंट आएगा, दस रुपए का मूवमेंट हमको देखने को मिलेगा, ठीक है। अब ये मत देखिएगा कि दो इसका वेटेज कम है बट उसके कारण वो, अ, क्या बोलते हैं कि, अ, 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 बैंक-निफ्टी में मूवमेंट इतना क्यों आ रहा है, क्योंकि यहां पर प्राइस देखिए सोलह सौ का और यहां पर प्राइस इसका ग्यारह सौ का, इसलिए। कोटक बैंक को देखिए, कोटक बैंक एक रुपए में बैंक-निफ्टी कितना चलेगा, तीन रुपए चलेगा। एसबीआई एक रुपए चलता है तो बैंक-निफ्टी छह रुपए चलता है, six point six. Axis bank एक रुपए चलेगा तो बैंक-निफ्टी कितना चलेगा, चार रुपए। अगर ये पांचों बैंक अगर एक एक रुपए मूव कर जाए तो बैंक-निफ्टी हमारा कितना चल जाएगा, थर्टी टू पॉइंट मूव कर जाएगा। और ये सारे ही टोटल टेन बैंक की अगर मैं बात करूं, ये बस ओनली एक रुपया मूव कर जाए, जहां से ओपन प्राइस, ओपनिंग प्राइस थी उसका, वहां से अगर वो एक रुपया भी मूव कर जाए तो टोटल कितना हो जाएगा, फिफ्टी सेवन पॉइंट्स मूव कर सकते हैं एक रुपए के इसमें। अब लास्ट क्लोजिंग के हिसाब से, मतलब लास्ट क्लोजिंग कब की, ये वीडियो बना रहा हूं फिफ्टींथ अगस्त को। लास्ट क्लोजिंग की अगर हम बात करें तो कब की बात करेंगे, फोर्टीन अगस्त टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर की। चलिए बात करेंगे कौन से स्टॉक्स की। पहला स्टॉक्स हमारे पास कौन सा है? hdfc bank. तो hdfc bank में कितना मूवमेंट आया था वो हम देखकर समझने की कोशिश करते हैं। hdfc bank में देखिए ओवरऑल कितना है, 4.60 पॉजिटिव रहा था। ये यहाँ पर देखिए 4.6, 4.6, 4.6 मतलब bank-nifty में कितना मूव लाया वो, उसके कारण 39 पॉइंट्स मूव आया था। उसके बाद आईसीआईसीआई बैंक पर आ जाइए। आईसीआईसीआई बैंक देखिए, आईसीआईसीआई बैंक कहाँ पर है? ये आईसीआईसीआई बैंक 6.70 माइनस में, नेगेटिव, तो माइनस 6.70। इसके कारण bank-nifty कितना 70 पॉइंट नीचे गिरा था, ठीक है। थर्ड आता है हमारे पास कोटक बैंक। कोटक बैंक देख लेते हैं कि कोटक बैंक में क्या रहा था last closing. Kotak Mahindra, Kotak Mahindra bank की अगर मैं बात करूँ तो लास्ट वो माइनस में 4 पॉइंट माइनस में रहा था, 4.10 माइनस 4.10, ठीक है। उसके बाद एसबीआई को देख लीजिए, एसबीआई है क्या हमारे वॉच लिस्ट में? एसबीआई नहीं है। चलिए एसबीआई का भाव देख लेते हैं। एसबीआईएन, एसबीआई का भाव देखिए क्या हुआ, एसबीआई पॉजिटिव या नेगेटिव रहा था वो भी देख लेते हैं। एसबीआई देखिए 5.45 पॉजिटिव, मैं पॉइंट्स की बात कर रहा हूं, 5.45 पॉजिटिव, ठीक है। उसके बाद एक्सिस बैंक देखिए, एक्सिस बैंक देख लीजिए, यहाँ पर एक्सिस बैंक का भाव क्या है। एक्सिस बैंक छह रुपए पचास पैसे, छह रुपए पचास पैसा पॉजिटिव, ठीक है। उसी के साथ उसके बाद नेक्स्ट स्टॉक कौन सा है, इंडस बैंक। इंडस बैंक देखिए, इंडस बैंक बारह रुपए पचास पैसा negative, minus twelve point five zero. इसके बाद बैंक ऑफ बड़ौदा, ये काम आपको भी करना है, बता दूँगा मैं आपको कि आपको कैसे करना है, आप कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं खुद से। बैंक ऑफ बड़ौदा देख लीजिए, बैंक ऑफ बड़ौदा दो रुपए तीस पैसा नेगेटिव, दो रुपए तीस पैसा। उसके बाद फेडरल बैंक देखिए, फेडरल बैंक, फेडरल बैंक पचास पैसा पॉजिटिव, ठीक है, तीन रुपए। उसके बाद एयू बैंक और पीएनबी, एयू बैंक देख लीजिए, एयू बैंक में क्या रहा, 8.90 माइनस में, 8.90, ठीक है। और पीएनबी का प्राइस देख लीजिए, पीएनबी का भाव है कितना, 0.73 माइनस में, माइनस 0.73। ये हो गया टोटल। अब यहीं पर अगर हम बात करें bank-nifty की, तो bank-nifty देखिए क्या रहा था हमारे सामने, bank-nifty 49,727, ये भी प्राइस सही से लिख लेते हैं, कैलकुलेशन तो हमने देख ही लिया है, 49,700 ट्वेंटी सेवन, ठीक है, ट्वेंटी सेवन। अब इन सारे स्टॉक्स के मूवमेंट की अगर हम बात करें तो देखिए यहाँ पर हमको क्या-क्या चीजें देखने को मिली। इन स्टॉक्स के, के कारण टोटल जो मूवमेंट की अगर हम बात करें, कहीं पॉजिटिव कहीं नेगेटिव, ये सारी चीजें अगर हम देखेंगे तो ओवरऑल हमको क्या दिखाई दे रहा है, ओवरऑल हमको बाजार नेगेटिव होता हुआ दिखाई। तो इस तरीके से हमने क्या देखा, इस तरीके से हमने सारे इंडेक्स का मूवमेंट निकाल लिया कि वो प्रेजेंट डे में या लास्ट डे में क्या-क्या मूवमेंट्स वहाँ पर हुए हैं। अब इस बेसिस पर देखिए हमने HDFC में देखा 39 पॉइंट पॉजिटिव था, एक्सिस, आईसीआईसीआई बैंक के कारण 69 नेगेटिव रहा है, 12% नेगेटिव किसके कारण, कोटक बैंक, 35 पॉइंट पॉजिटिव किसके कारण, एसबीआई के कारण रहा है, 26 पॉइंट नेगेटिव एसबीआई के कारण, 25 पॉइंट नेगेटिव किसके कारण, इंडस बैंक के कारण, 13 पॉइंट 3 पॉइंट फेडरल बैंक के कारण पॉजिटिव है, और एयू बैंक के कारण 15 पॉइंट नेगेटिव और टोटल पीएनबी के कारण 6 पॉइंट। तो इन टोटल को हमने प्लस कर दिया, प्लस सारे जितने भी प्लस और माइनस करने के बाद ओवरऑल हमको 89.9 पॉइंट, 89.90 हमको नेगेटिव दिखाई दे रहा है। और बैंक-Nifty लास्ट डे अगर बात करें 14 तो आप अगस्त की, तो कितना नेगेटिव रहा है वो देख लीजिए एक बार। बैंक-Nifty कहाँ है भैया, ये रहा है एक सौ चार रुपए, एक सौ चार रुपए नेगेटिव रहा है। मतलब हमारे पास अभी भी कौन सा अ, क्या बोलते हैं, अ, एक बचा है बंधन बैंक जो कि नेगेटिव गया होगा, उसके कारण कुछ पॉइंट और ऐड हो जाएँगे। बंधन बैंक को हमने ऐड नहीं किया है, एक बंधन बैंक देख लीजिए, ठीक है। तो बंधन बैंक भी अगर हम देखेंगे तो नेगेटिव में रहा है उसकी क्लोजिंग के अकॉर्डिंग। तो इस तरीके से यहाँ पर देखिए 1.36% गिरा हुआ है, तो उसके कारण टोटल ओवरऑल आपको यहाँ पर 104 पॉइंट वो आपको दिखा देगा। तो आपको ये कैलकुलेशन कैसे करनी है, आपको कैलकुलेट करने के लिए आपको हमेशा ये देखना है कि जिस भी दिन HDFC बैंक अगर 8 पॉइंट या जितना भी मान के चलिए 5 रुपए, अ, मूव किया है तो प्लस में है या माइनस में जो भी है, इस इन वैल्यू से उसको मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, इन नंबर से उसको मल्टीप्लाई करिएगा। नेगेटिव है तो नेगेटिव में आएगा, पॉजिटिव है तो पॉजिटिव आएगा। जितना नेगेटिव है पॉजिटिव उनको प्लस माइनस करने के बाद ओवरऑल जो भी वैल्यूज आएगी उस अकॉर्डिंग देखिएगा कि बैंक-Nifty उतना ही मूव करेगा, उससे आगे पीछे कहीं पर भी वो जाता हुआ नहीं दिखाई देगा। तो उम्मीद करता हूँ कि ये कैलकुलेशन आप करेंगे और मुझे कमेंट्स बॉक्स में हमेशा बताइए। जब भी आप देखेंगे इस वीडियो को, जब भी आप देख रहे हैं आपको ये कैलकुलेशन करनी है, उस दिन का बैंक-Nifty के ये सारे स्टॉक्स उठा लीजिए, उनका मूवमेंट देख लीजिए कितना कितना मूव हुआ है, उस अकॉर्डिंग इसमें ट्रेड करना है आपको, ठीक है। और इस बेसिस पर जब भी आप कोई ट्रेड करें तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार डिस्कस कर लीजिए, उसके बाद ही आपको, अ, ट्रेड करना है। ऐसा नहीं कि ओनली HDFC देखा और हम ट्रेड करने बैठ गए, नहीं, या आईसीआईसीआई देखा और हम ट्रेड करने बैठ गए। जब भी हम ट्रेड करेंगे तो हमने फाइनेंशियल एडवाइजर से आपको डिस्कस करना है। ये सारी जितनी भी चीजें वीडियोस में आपके लिए बना रहा हूँ ये ओनली लर्निंग पर्पज के लिए। यहाँ पर मैं कोई टिप्स है रिकमेंडेशन की बात आपसे नहीं कर रहा हूँ, ये सारी जितनी भी चीजें हैं ये आपके नॉलेज के लिए हैं, क्योंकि ओवरऑल हम जितना भी हम मार्केट के बारे में बात करेंगे तो कहीं ना कहीं वो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। जितना आपको नॉलेज रहेगा उतना आपकी ट्रेडिंग उतनी धीरे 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 अच्छी होती जाएगी। अगर आप नए हैं मार्केट में, अगर अभी भी आपके पास demat अकाउंट ओपन नहीं है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी है demat अकाउंट की, फ्री demat अकाउंट वहां से ओपन कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप म्यूचुअल फंड और एसआईपी में भी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो उस demat अकाउंट के थ्रू आप प्रोसेस कर सकते हैं। हमारी टीम आपको कांटेक्ट कर लेगी अगर उस लिंक के थ्रू आप अकाउंट अपना ओपन करते हैं तो। चलिए, thank you so much मेरी तरफ से आज के लिए फिलहाल इतना ही। अपने वैल्यूबल कमेंट जरूर शेयर करिएगा और फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंटेंट के साथ। इस वीडियो पर 1000 लाइक पहले रुकना नहीं चाहिए और अपनी फ्रेंड, फैमिली, रिलेटिव सबको शेयर करना भी बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you so much.